अस्सलाम वालेकुम। और हम बात करें कि Copywriter करता क्या है। What does a copywriter do? अब ऑब्वियसली लिखता है, हमें सब पता है कॉपीराइटर्स लिखते ही हैं, मगर क्या लिखते हैं? एक मिसकंसेप्शन है कॉपीराइटर्स के बारे में कि वो सिर्फ एडवर्टाइजिंग लिखते हैं, मगर ये गलत है। आ, आजकल जैसे कि पिछली दफ़ा भी हमने बात की कि कॉपी राइटिंग जो है या कॉपी राइटर्स जो है वो अब इश्तिहार से बहुत आगे आगे काम भी कर रहे हैं। अब बहुत लोग कॉपी राइटिंग को इसलिए भी समझते हैं ऐसे क्योंकि बहुत हमारे जो टेलीविज़न के शोज़ हैं या ज़्यादातर जो आम बात होती है वो यही होती है कि जी इश्तिहार लिखता है इसलिए Copywriter है। मगर हमारे पास अब बहुत सारे ऐसे कॉपी राइटर्स हैं जो कि मेडिकल कॉपी राइटर्स हैं, या आपके पास एक कोई ना कोई नीश एरिया होता है जो वो आ, उसकी कॉपी लिखते हैं, तो वो भी कॉपी राइटर्स होते हैं। ये नहीं है कि वो कॉपी राइटर्स नहीं होते। तो क्योंकि वो मेडिकल को बेच रहे होते हैं या वो किसी और सब्जेक्ट को बेच रहे होते हैं, तो they are copywriting for those areas. Medical इसलिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गया है क्योंकि मेडिकल में राइटिंग का बहुत बड़ा ताल्लुक हो गया है। पहले इतना नहीं था मगर हो गया। अब आपको online medical journals, online medical reports, online medical reviews बहुत सारे मिलते हैं और वो सारे कॉपी राइटर्स जो हैं वो ये काम करते हैं। It has nothing to do with copywriting, यानी कि C O P Y R I G H T I N G, ये वाला जो कॉपी राइटिंग है ये आपके Copywriter से या कॉपी राइटिंग से बिल्कुल अलग है। वो कॉपी राइटिंग जो है इट्स ऑल लीगल कि जी लीगली ये आपका राइट है, ये आपकी कॉपी है, इसके ऊपर किसी और का राइट नहीं, कोई और इस्तेमाल नहीं कर सकता। तो this is, we need to be careful कि इन इसमें और उसमें, इन दोनों चीज़ों में क्या फ़र्क है। तो Copywriter करता क्या है, वापस आते हैं इसके बाद बारे में बात करते हैं। लिखता है ऑब्वियसली, मगर लिखने से पहले बहुत सारी रिसर्च करता है। हम ये बार बार बात करते हैं इस कोर्स में, रिसर्च जब तक नहीं होगा तब तक आगे आप कुछ लिख नहीं सकते, आपके पास मवाद ही नहीं होगा, क्योंकि हमारे एक जहन में सिर्फ हमारी जहन की बातें होती हैं और लोगों की बातें नहीं होती। मगर जब हम रिसर्च करते हैं तो हमें पता चलता है कि और जो जहन है और जो लोग हैं वो क्या सोच रहे हैं, क्या इन्फॉर्मेशन हमें दे सकते हैं, और इस सब को जब हम इकट्ठा करके किसी और को देते हैं तो हम उसको कहीं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं या कहीं ज़्यादा बेहतर तरीके से बता सकते हैं, कई कई बातें बता सकते हैं, बजाय इसके कि सिर्फ हम अपना दिमाग इस्तेमाल करें। अगली बात, हम इंटरव्यू करते हैं, यानी कि लोगों से बात करते हैं। रिसर्च ऑब्वियसली जो पहले से लिखा हुआ है, जो डेटा मौजूद है, इंटरव्यू से लोगों से जो बातचीत होती है उससे पता चलता है, ज़रूरी नहीं है कि वो लिखा हुआ हो। हम एडिट करते हैं, प्रूफ रीड करते हैं। ये भी हमने कई दफ़ा बात की है कि जो आप लिखते हो You have to make sure that you are reading it again and again and again and fixing it. एक दफ़ा में कभी कोई चीज़ परफेक्ट नहीं होती है। हम अक्सर देखते हैं कि लोग जो है ना वो ईमेल लिखी और चली गई, फिर बाद में कहते हैं ओहो इसको रिकॉल करो, ये तो मेरे से गलत हो गया। तो बेहतर यही होता है कि आप ईमेल लिखें, उसको दस दफ़ा पढ़ें कि आपने लिखा क्या है। मैनेज projects, यानी कि projects जो हैं वो पूरे पूरे projects जो हैं राइटिंग के जो होते हैं उनको मैनेज करते हैं, इमेजेस को ढूंढते हैं कि जो उनकी राइटिंग है उसके साथ कौन से इमेजेस हैं जो चलते हैं, कौन से वीडियोज़ हैं जो जाती हैं जो उन्होंने लिखा है, चाहे वो ब्लॉग पोस्ट है या कोई इश्तेहार है, तो उसमें भी Copywriter करता है। अब ये हम Copywriter का रोल क्यों देते हैं? इसलिए क्योंकि Copywriter ने कंसेप्चुलाइज़ किया होता है, उसको पता होता है कि जी मैं जो ये लिख रहा हूँ मैं किस लिए लिख रहा हूँ, मेरा कॉन्सेप्ट क्या है, और वो फिर प्लान और इम्प्लीमेंट भी करता है कैंपेन्स को, marketing कैंपेन्स को। इसीलिए जो digital में कंटेंट marketing एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई है, because we have realized that the role and the job of a copywriter has enlarged to an area कि वो एक खुद मार्केटियर बनता चला जा रहा है। Copywriters usually write with an agenda, यानी कोई ना कोई एक एजेंडा होता है उनका, कोई ना कोई एक उनके दिमाग में एक नीड होती है, कोई किसी बात के ज़रिए, किसी स्ट्रैटेजी के साथ, किसी एक मकसद के साथ वो लिख रहे होते हैं। वो जो मकसद है, वो जो एजेंडा है, वो उनकी राइटिंग में आता है, चाहे वो एजेंडा marketing का हो, चाहे वो एजेंडा किसी सोशल कॉज का हो, चाहे वो किसी इशू को रेज़ करने वाला हो, मगर हमेशा कॉपी जो है एक एजेंडे के साथ लिखी जाती है। आजकल का रीडर क्या चाहता है, Copywriter जो भी लिखे लिखे, मगर Copywriter से डिमांड क्या है लोगों की। हम तो हमें पता चल गया है भाई हमें ये सारी चीज़ें करनी है, इसको तो आगे बढ़ाना है ऐसे, मगर हमसे डिमांड क्या है, Copywriter से डिमांड क्या है रीडर की? क्लीन कंसाइज कॉपी, आसानी से समझ आए, टाइपोज ना हो, बहुत ज़्यादा स्लैंग ना हो। क्यों स्लैंग ना हो? क्योंकि हर मुल्क का, हर इलाके का अपना अपना स्लैंग होता है। आप इंडिया में जाएंगे उधर का अलग स्लैंग है, Pakistan का अलग स्लैंग है, इंग्लिस्तान का अलग स्लैंग है। तो जब अगर आप बहुत ज़्यादा स्लैंग जो कि यूनिवर्सल स्लैंग्स नहीं है वो यूज़ नहीं करेंगे तो लोगों को पता ही नहीं चलेगा। जब उनको पता नहीं चलेगा उनको समझ नहीं आएगी, जब समझ नहीं आएगी तो आपने जो भी लिखा है उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। They want easy to scan articles, shorter paragraphs, descriptive headings and bold key terms. यानी कि जब आर्टिकल पढ़ें तो जल्दी से पढ़ा जाए, मुश्किल से गौर से देख के पढ़ना ना पड़े आपको, आप उसको आराम से स्कैन कर सकें, रीडेबिलिटी हो, फ्लो अच्छा हो, सिंपल हो, तरीका जो है उसका लिखने का आसान हो। Digestible pieces broken down complex subjects, यानी कि बहुत अगर एक कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट है, बहुत ज़्यादा industry जार्गन है, तो उसको आप ऐसे प्रेजेंट करें कि हज़म हो जाए लोगों से, वो बात समझ आ जाए लोगों को। Visual content to support the copy, यानी कि जो आपने इमेजेस इस्तेमाल किए हैं, जो आप विजुअल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, वो जो है वो आपके प्रोजेक्ट को सपोर्ट करें और जो आप लिख रहे हैं उसको सपोर्ट करें। They want relatable blogs, यानी कि ऐसी चीज़ या ऐसी राइटिंग जिससे वो रिलेट कर सकें, वो आपस में उनका एक रिलेशनशिप डेवलप हो, रिश्ता एक डेवलप हो सके, वो उनको लगे कि हाँ ये मेरे साथ भी है या ये मेरे ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता है, तो उस तरह की राइटिंग जो है वो लोगों को पसंद आती है। हम ऐसे कॉपी राइटिंग को पढ़ना चाहते हैं जो कि फास्ट लोडिंग हो, एकदम से जो है वो आ जाए, कोई भी टाइम नहीं स्पेंड करना चाहता बहुत ज़्यादा एक वेबसाइट पे इंतज़ार करे कि जी ये लोड होगा तो फिर पढ़ेंगे, बस जल्दी जल्दी जो पढ़ सकते हैं वो पढ़ें। हमने आमतौर पे देखा है कि लोग पहला पैराग्राफ पढ़ते हैं, बाकी नीचे जो भी लिखा हो लिखा हो, until unless they very interested in that topic, तब जाके वो थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड करते हैं। इसीलिए जैसे हमने पहले भी बात कही, हम इन्वर्टेड पिरामिड के साथ लिखाई करते हैं अपनी कॉपी राइटिंग की। Blog post and other forms of content that are fully optimized for mobile viewing, यानी कि आप जब लिख रहे हैं तो आप इस तरह लिखेंगे कि आप अगर मोबाइल पे भी पढ़ रहे हैं ना तो आपको समझ आ जाए। ज़रूरी नहीं है कि वो आपका डेस्कटॉप ही हो जहाँ पे आप लिखें, क्योंकि आजकल ख़ास तौर पर Pakistan में सबसे ज़्यादा कंटेंट की व्यूइंग जो है वो मोबाइल पे, तो छोटे सेंटेंसेस लिखेंगे, छोटे पैराग्राफ्स होंगे तो पढ़ा जाएगा। फॉन्ट साइज़ जो है वो बड़ा होना चाहिए। सबसे ज़्यादा जॉब्स इस कैटेगरी में ब्लॉग पोस्ट की है। White papers, white papers are not full length research papers, बल्कि they are research papers but done in a easier reading matter. Emails, social media posts, case studies, industry reports, इसमें सबसे ज़्यादा जो है वो आपकी जॉब्स अवेलेबल हैं। I hope this has been helpful. Stay tuned and do join us for the next session.